ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों, दो सप्ताह पहले यानी 18 जुलाई को Netflix पर Tribhuvan Mishra CA Topper ये एक नई वेब सीरीज रिलीज हुई है। अब देखिए, Netflix इंडिया का कंटेंट है तो वैसे तो इस, <laughs> इसके Review की भी आवश्यकता नहीं है, सभी जानते हैं Netflix इंडिया का कंटेंट किस प्रकार का होता है। जैसे कि मैंने कई बार बताया हुआ है, Netflix इंडिया मतलब एक प्रकार का डंपिंग यार्ड है, हर प्रकार का कचरा हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। हालांकि देखिए, कभी कभार कचरे में से, गटर में से भी कोई इक्का दुक्का अच्छी वस्तु मिल सकती है या मिल जाती है, बराबर ना। तो उस प्रकार से इक्का दुक्का एक्सेप्शंस अगर हम छोड़ दें तो Netflix इंडिया का लगभग सारा का सारा कंटेंट मेरी दृष्टि में तो भाई बिल्कुल इसी प्रकार का वाहियात, घिनौना, क्रिंज, कचरा टाइप कंटेंट ही मुझे तो कम से कम लगता है। अब Tribhuvan Mishra CA Topper के बारे में हम चर्चा करें उससे पहले आप सभी मित्रों से प्रार्थना है, video को Like और Share प्लीज़ आप सभी मित्र अवश्य करना। देखिए, आप आ, सभी जानते ही हैं पिछले चार पाँच महीनों में यूट्यूब ने हमारे चैनल की रीच बिल्कुल कम कर दी है। और वैसे मैं भी रेगुलर नहीं रह पाया था पिछले चार पाँच महीनों में, परंतु एक तो रीच तो कम कर ही दी है, ऊपर से कुछ रिव्यूज़, Review वाले video को भी यूट्यूब डिमोनेटाइज कर रहा है। तो आप सभी मित्रों से प्रार्थना है, अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो video को Like और Share अवश्य करना। बाकी अगर आप चाहते हैं तो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके या फिर Patreon, PayPal या फिर UPI के माध्यम से भी आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो Tribhuvan Mishra CA Topper, Manav Kaul, श्वेता बसु प्रसाद आदि आदि इसमें मुख्य भूमिका में है। आपने थंबनेल पर ऊपर वो <laughs> लाइन पड़ी होगी, औरत सेक्स करने से गंदी नहीं होती है। ये इस सीरीज़ का ही डायलॉग है। इसके अलावा एक और डायलॉग मैं आपको बताना चाहता हूँ। हम जानते हैं बेगम, जो आदमी औरत को सुख देता है वो औरत उस आदमी की तरफ कैसे देखती है, वो उसके लिए क्या मायने रखता है, ये मैं जानती हूँ। सुख मतलब शारीरिक सुख की यहाँ पर बात हो रही है। अब इन दो डायलॉग से आप सीरीज बनाने के पीछे की मानसिकता को समझ सकते हैं। इनके बारे में आगे हम जाकर के चर्चा करेंगे इन डायलॉग्स के बारे में कि कहाँ पर, किस संदर्भ में, किस सीन में इन बातों को कहा गया है, कैसे कहा गया है, ठीक है। उससे पहले थोड़ा सा कहानी के बारे में अगर हम चर्चा करें तो Tribhuvan Mishra, Manav Kaul ने कैरेक्टर प्ले किया है। एक बहुत ही सत्यनिष्ठ, प्रामाणिक ऐसा एक आ, सरकारी अधिकारी है, जॉब सरकारी नौकरी करता है और घूस वगैरह बिल्कुल भी वो नहीं लेता। हाँ, ये बातें उसे सहन ही नहीं होती। बिल्कुल सत्यनिष्ठ, प्रामाणिक इस प्रकार का ये पात्र है। और परिवार की बात करें उसके तो बिल्कुल एक आदर्श मध्यम वर्गीय हिंदू परिवार जैसा होता है वैसा उसका परिवार है। पत्नी को गृहिणी दिखाया है, कहीं पर भी ज़बरदस्ती का वो पेट्रियार्की के नाम से छाती कूटना वगैरह नहीं है। एक आदर्श गृहिणी पत्नी है, आदर्श पति है।
हाँ, दोनों के बीच में प्रेम दिखाया है। ऐसा नहीं कि पति नपुंसक है, वो शारीरिक सुख नहीं दे पा रहा या काम में बिजी है तो पत्नी के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वगैरह। शुरुआत में कम से कम ऐसा कुछ उन्होंने नहीं दिखाया। ये शुरुआत की बात कर रहा हूँ, <laughs> आगे जा कर के वो क्या दिखाएंगे वो धीरे धीरे मैं आगे बताऊंगा। शुरुआत में इस प्रकार से एक आदर्श मध्यम वर्गीय हिंदू परिवार के रूप में उसे दिखाया है Tribhuvan Mishra के परिवार को। अब देखिए, मैंने कई बार कहा है कि भाई ये जो बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स हैं ज़्यादातर ये लोग ज़मीन से टूट चुके हैं, इन्हें ग्राउंड रियलिटी पता ही नहीं, या मध्यम वर्गीय हिंदू परिवार परिवार कैसे होते हैं ये बातें इनको पता ही नहीं है। ये अपने एक इमेजिनरी लैंड में रहते हैं, अपने एक एलिट माइंडसेट से ही सामाजिक चित्रण वगैरह करते हैं। ये मैं कई बार कह चुका हूँ, बराबर। परंतु इस सीरीज़ को देखने के बाद में इतना तो पता चल जाता है हमें कि बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स को आता है चित्रण करना, मध्यम वर्गीय परिवारों का भी <laughs> सही से चित्रण करना आता है। परंतु मध्यम वर्गीय परिवारों का ये सही से चित्रण कब करते हैं पता है? जब इनको अपना कुछ घिनौना वोक एक्टिविज्म स्प्रेड करना होता है, बराबर। जैसे कि आयुष्मान खुराना, राजकुमार राव की पिछली कुछ फिल्में आप देख लीजिए, जिनमें बहुत ही घिनौने सेक्सुअल लिबरेशन वाले एजेंडाज, रेडिकल जेंडर आइडेंटिटी के एजेंडा वाली फिल्में कुछ आई हुई है, उनमें देख लीजिए वो हिंदू परिवारों को, मध्यम वर्गीय हिंदू परिवारों को बिल्कुल बढ़िया तरीके से उनका चित्रण किया हुआ है। वहाँ पर उनका वो बिल्कुल एलिट माइंडसेट कहीं पर देखने को नहीं मिलेगा। आदर्श मध्यम वर्गीय हिंदू परिवारों का चित्रण इन्हें तभी आता है जब इनको कुछ अपना प्रोपेगेंडा स्प्रेड करना होता है। तो यहाँ पर भी बिल्कुल वैसा ही हमें देखने को मिलता है। शुरुआत में बढ़िया तरीके से चित्रण किया हुआ है, क्योंकि आगे जाकर के यही बातें, जो बातें वो दिखा रहे हैं उनको उन्हें नॉर्मलाइज करना है ना, यही परिवार तो टारगेट है। तो ये जो सत्यनिष्ठ प्रामाणिक ऐसा Tribhuvan Mishra का पात्र है, हाँ, उसकी सेविंग वगैरह जो कुछ भी होती है वो एक बैंक में जमा होती है, बैंक बंद पड़ जाती है, पैसे वो नहीं निकाल पाता, इतने में सब तरफ से वो फंस जाता है। माता पिता को घर पर पैसे भेजने होते हैं, हालांकि उसके माता पिता को भी इतना इरिटेटिंग दिखाया है, वो बार बार फ़ोन करके पैसे भेज रहे हो ना, पैसे भेज रहे हो ना, पैसे भेज रहे हो ना, हमने बोल दिया है सामने वाले को, हमने बोल दिया है सामने वाले को, बार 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 वो कुछ उनको घर वगैरह कुछ लेना होता है, वो फ़ोन कर रहे हैं, बार बार फ़ोन कर रहे हैं। दूसरी तरफ बेटे का भी आ, स्कूल का फीस वगैरह नहीं भरी, जो कुछ भी उसकी भी प्रॉब्लम वो दिखा रहे हैं। इमोशनल करना है ना भाई, आगे जा करके जो बातें दिखानी है उन्हें जस्टिफाई भी तो करना था। तो ये शुरुआत में इस प्रकार की नौटंकी सारी उन्होंने दिखाई है। अब बैंक बंद पड़ जाती है, पैसे वो नहीं निकाल पाता, चारों तरफ से वो फंस जाता है। आ, तो फिर रास्ता क्या है? रास्ता तो मेल एस्कॉर्ट, मेल प्रोस्टिट्यूट, पुरुष वैश्या बनना। हाँ, सत्यनिष्ठ है, प्रामाणिक है, घूस नहीं ले सकता, परंतु ये <laughs> क्या पुरुष वैश्या बनना ये बिल्कुल उसे आसान लगता है। इधर उधर इसके उसके कमरों में, घरों में, एक बहुत ही घटिया से होटलों में वगैरह वो जा रहा है, रेगुलर इसको उसको सर्विस दे रहा है। वेबसाइट पर एक इस प्रकार की सर्विस प्रोवाइड करने वाली वेबसाइट पर उसने अकाउंट भी बना लिया, बड़ा ही आसानी से ऐसे ही और सर्विस प्रोवाइड सर्विस प्रोवाइड करना भी शुरू कर दिया। ये सब बातें उसको बहुत आसान लगती है। ये उसकी सत्यनिष्ठा, प्रामाणिकता में शायद फिट बैठता होगा या पता नहीं। मतलब आप इस सीरीज़ से लॉजिक की अपेक्षा कर ही नहीं सकते। इस सीरीज़ में अगर आप लॉजिक ढूँढने जाएंगे तो आपको लिटरली कहीं पर जाकर सर पटकना पड़ेगा, सर फटने जैसा हो जाएगा कि भाई ये चल क्या रहा है, कोई सेंस है इन बातों में, कुछ भी दिखाए जा रहे हैं। लिटरली लॉजिक की तो अपेक्षा आप यहाँ से बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो ये सब उसकी सर्विस वगैरह वो देना शुरू कर देता है। इसके बाद में एक गैंगस्टर दिखाया है, जैन साहब नाम का ये गैंगस्टर है। हाँ, जैन साहब, मिठाई की दुकान है जैन साहब की, और सामने तो लोगों के सामने अपने जो भी नीति नियम होते हैं, जैन परिवार से है तो उनको बिल्कुल लोगों के सामने फॉलो करता है, चींटी को तो वो नुकसान नहीं पहुंचाता, परंतु पीछे, पर्दे के पीछे वो लोगों को काट रहा है लिटरली। बहुत खूंखार दरिंदा गैंगस्टर इस प्रकार से जैन साहब को दिखाया है, वो लिटरली लोगों को काट रहा है, खटाखट खटाखट खटाखट। <laughs> तो ये इस प्रकार का जैन साहब का कैरेक्टर है। और जैन साहब की पत्नी जैन साहब से शारीरिक सुख उससे नहीं मिल रहा, तो फिर वो इस वेबसाइट के थ्रू Manav Kaul का, Tribhuvan Mishra का जो पात्र है उससे जा कर के मिलती है और रेगुलर उसकी वो कस्टमर बन जाती है। इसके और भी कई सारी ऐसी महिलाएं कस्टमर हैं, ढेर सारी अलग अलग महिलाएं। मतलब नॉर्मलाइज करना है इन सब बातों को, नॉर्मलाइज। तो वो गैंगस्टर की पत्नी भी इसके पास में जाने लग जाती है रेगुलर। बाद में गैंगस्टर को पता चल जाता है, उसे ये भी पता है कि उसकी पत्नी ही जा रही थी, उसकी पत्नी ने ही उसे बुलाया था, उसकी पत्नी ने ही उसे पैसे दिए थे, परंतु पत्नी के ऊपर गुस्सा नहीं है, उसे उस गैंगस्टर को, सॉरी, उसे उस मेल एस्कॉर्ट को, Tribhuvan Mishra को मारना होता है। और साथ में ही जैन साहब जो गैंगस्टर है उसके अंडर दो उसके पंटर या उसके साइड किक या जो भी उसको कहते हैं, <laughs> उसके अंडर दो लड़कों को दिखाया है। दोनों को शुरुआत में बिल्कुल मित्र, घनिष्ठ मित्रता उनके बीच में दिखाई है। गांव से आने आए हुए उनको दिखाया है, थोड़ा अपनी गांव की देसी बोली में वो बोलते हैं, घनिष्ठ मित्रता उनकी देखने को मिलती है। उनमें से एक की हत्या Tribhuvan Mishra के हाथों हो जाती है, क्योंकि वो पकड़ लेता है गैंगस्टर की पत्नी को उसके साथ में। तो उसका जो दूसरा घनिष्ठ मित्र होता है ना, वो बदले की आग से तड़पने लगता है कि मैं अब इसको नहीं छोड़ूंगा। हालांकि ये जो दोनों घनिष्ठ मित्र होते हैं ना जैन साहब के साइड किक, तो बाद में पता चलता है कि वो तो आ, क्या एक दूसरे के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप में थे, उन दोनों को गे दिखाया है। क्योंकि हर बात बस वो एक जीवन की सारी समस्या एक जगह पर ही आकर के रुक जाती। क्या वो सेक्स, उसके अलावा कोई समस्या लो, <laughs> लोगों के जीवन में बची नहीं है। कम से कम ये जो वोक लिबरल फिल्म मेकर्स होते हैं उनकी दृष्टि में तो ऐसा ही है, सारी समस्याएं बस एक जगह पर आकर रुक जाती है। वो क्या सेक्स, वाह, यही एक समस्या बची है दुनिया में लोगों के पास में। आदमी यहाँ से छोड़कर किसी और जगह से जब सोचने लग जाता है तब फिर ऐसा ही कहानियाँ कैरेक्टर्स लिख सकता है। मतलब मुझे तो कम से कम ऐसा ही लगता है भाई। तो जो मैंने शुरुआत में दो डायलॉग आपको बताए ना, औरत सेक्स करने से गंदी नहीं होती है, ये वही वो जो गैंगस्टर की पत्नी है वही ये बात कहती है। हालांकि जो पात्र उसे समझा रहा होता है ये विवाह बाह्य संबंध वगैरह ये सब गलत है, ये सब गंदा है वगैरह, ये सब वो बता रहा होता है, तो इसके काउंटर करते हुए वो कहती है कि औरत सेक्स करने से गंदी नहीं होती है। <laughs> हालांकि यहाँ पर स्त्री पुरुष औरत मर्द ये सब कहाँ से आ गया पता नहीं भाई। विवाह बाह्य संबंध, ये मल्टीपल पार्टनर्स, फक बड़ी सेक्स बड़ी वगैरह जो कुछ भी है, ये तो हर किसी के लिए गंदा ही है भाई। वो स्त्री हो पुरुष हो औरत हो मर्द हो कोई भी हो, हर किसी के लिए उसे गंदा ही कहा जाता है। औरत सेक्स करने से गंदी नहीं होती। <laughs> शायद ये डायलॉग लिखने के बाद में ना आ, इसके मेकर्स को लगा होगा कि भाई बस अब तो हमने बस पेट्रियार्की के बेड़ियों को उखाड़ कर फेंक दिया है, अब हमने देश की महिलाओं को मुक्त कर दिया है पेट्रियार्की की जंजीरों से। यही लगा होगा ये डायलॉग लिखने के बाद में। इसके अलावा दूसरा डायलॉग जो मैंने शुरुआत में बताया, हम जानते हैं बेगम, जो आदमी औरत को सुख देता है वो उसकी तरफ कैसे देखती है, वो उसके लिए क्या मायने रखता है वो आदमी, हम जानते हैं। हाँ, तो मतलब जो एक स्त्री होती है उसके लिए अपना पति वगैरह वो सब कोई मायने नहीं रखते। उसका पति दिन रात वो कहीं पर मेहनत कर रहा है, गड्ढे खोद रहा है, कंस्ट्रक्शन साइट पर काम कर रहा है, कारपेंटर है, इलेक्ट्रिशियन है, पेंटर है, या जो कुछ जो भी काम कर रहा है, प्लम्बिंग का काम कर रहा है, या मेट्रो में धक्के खा रहा है सुबह शाम, गालियाँ खा रहा है बॉस की, जो कुछ भी अपने परिवार बच्चों का परिवार का पालन पोषण करने के लिए वो पति जो कुछ भी कर रहा है वो थोड़ी मायने रखता है। मायने कौन रखता है? हाँ, जो शारीरिक सुख देता है औरत को, ये ऐसा मेल स्कॉट, वो क्या मायने रखता है, उसकी तरफ वो औरत कैसे देखती है मैं जानती हूँ, वो उसके लिए क्या मायने रखता है मैं जानती हूँ। ये वही मेंटेलिटी जो पिछले कुछ वर्षों से बॉलीवुड वालों ने वो एक बात बार बार वो कह रहे, देखो कि भारत में कुछ कितनी 75% महिलाएं महिलाओं को ऑर्गेज्म ही नहीं हुआ है आज तक। <laughs> भारत में 75% महिलाओं को चरम सुख ही नहीं मिला है, शारीरिक सुख ही नहीं मिला है, वो चरम सुख ऑर्गेज्म ही नहीं हुआ है। इसको लेकर के इन्होंने फिल्में बनाई हुई है। हाँ, और अच्छी बड़ी स्वरा भास्कर वगैरह ही नहीं, बड़ी बड़ी एक्ट्रेसेस ने बॉलीवुड की ये बातें कही हुई है इंटरव्यूज वगैरह में, फिल्में बना चुके हैं ये इंडस्ट्री वाले। हाँ, तो जो आदमी औरत को सुख देता है वो उसके लिए क्या मायने रखता है, वो उसकी तरफ कैसे देखती है, मैं जानती हूँ। तो ये इस प्रकार के डायलॉग्स लिखने के बाद में शायद इसके मेकर्स को लगा हो कि बस भाई बस, अब तो हमने पेट्रियार्की की जंजीरों को उखाड़ कर फेंक दिया है और अब हमने भारत की महिलाओं को मुक्त कर दिया है, बस।
चलिए अब और क्या बताऊं मतलब सीरीज़ के बारे में, कुछ कुछ बातें इतनी गंदी होती है ना वो याद नहीं रखी जाती यार। ये एक दो डायलॉग्स मैंने लिख कर रख लिए, लिखने के लिए तो और भी लिख सकता था, चर्चा करने के लिए तो एक एक डायलॉग पर कर सकते हैं घंटों तक, पर बस भाई अब इससे ज़्यादा नहीं याद रखना था मुझे ये कचरा। बाकी तो टेक्निकली बात करें तो बिल्कुल बी ग्रेड टाइप ही फीलिंग आती है। परफॉर्मेंसेस की बात करें तो Manav Kaul का परफॉर्मेंस इतना ख़राब था, इतना ख़राब, सच कहता हूँ सीरीज सीरियसली क्रिंज थी, कोई सेंस नहीं, कोई लॉजिक नहीं, नॉनसेंस क्रिंज घटिया वाहियात सीरीज थी ये हर प्रकार से। मैं Tribhuvan Mishra, और हाँ एक सॉरी एक <laughs> बात बतानी रहेगी, सीरीज़ के एंडिंग में ये जो Tribhuvan Mishra है उसकी पत्नी भी अपने पति को छोड़ करके निकल जाती है। पहले तो पति एक पुरुष वैश्या है ये सुनने के बाद में वो शॉक हो जाती है, परंतु थोड़ी देर के बाद में वो अपने पति को छोड़ करके किसी और पुरुष जो बड़ी किसी लग्जरी कार में आया हुआ होता है वहाँ पर, वो उसकी कार में बैठ करके निकल जाती है। और जाते जाने से पहले कहती है कि क्या सीक्रेट केवल तुम्हारे ही है, हमारे भी सीक्रेट है, सीक्रेट है मिश्रा जी वगैरह, इस प्रकार का कुछ वो कहती है। <laughs> मतलब सोचना नहीं है कुछ भी। चलो यार चलो, मैं Tribhuvan Mishra CA Topper को दूंगा zero out of ten stars. बाकी पेरेंटल गाइडेंस की बात करें तो किसी को अगर लग रहा हो पुरुष वैश्या वगैरह तो कुछ एरोटॉक सॉरी एरोटिक ड्रामा जैसा कुछ इसमें होगा, एरोटिक थ्रिलर जैसा कुछ इसमें होगा, तो भाई मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो ये सीरीज़ देखने के बाद में तो किसी की भी काम वासना ही मर जाएगी। इस प्रकार के घिनौने घटिया क्रिंज वो एरोटिक सीन्स उन्होंने शूट किए हैं, लिटरली घिन आएगी आपको उनको देखते हुए। हाँ, बाकी कामोत्तेजना वगैरह बढ़ाना, कोई एरोटिक थ्रिलर वगैरह उस दृष्टि से अगर आप सोच रहे हो तो दूर से ही हाथ जोड़ लीजिए, इतना ही कह सकता हूँ मैं। बाकी तो बाकी जिन्होंने गलती से इसे देख लिया, आपका अनुभव कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।